Hello student, तो आज का हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है आपका बर्न। ये आपका 5 यूनिट में है। बर्न के अलावा आपको मेडिकल सर्जिकल में जो 5 यूनिट में है उसमें कुछ नहीं पूछता है। आपको कम से कम बर्न का बेसिक क्या होता है, उसके वो बर्न होता क्या है, उसके क्लासिफिकेशन क्या है, उसके कॉजेस क्या है, ये हमारे कितने परसेंट में कौन कौन से बॉडी में कहाँ कहाँ पे इफेक्ट करता है, ये सारी चीज़ें बेसिक आप लोगों को एटलीस्ट पता होनी चाहिए। ओके, सो आज का क्लास हम लोग स्टार्ट करते हैं। बर्न का एक्चुअल में बर्न आपका होता क्या है। ओके, तो इसका है आपका इंट्रोडक्शन। बर्न आपका क्या है, तो बर्न एक क्या होता है, is the type of injury. ये एक टाइप का इंजुरी होता है कहाँ पे, स्किन में। ओके, और साथ ही साथ ये कहाँ किसके थ्रू फैलता है, ये आपका हीट हो सकता है, कोल्ड हो सकता है, इलेक्ट्रिसिटी हो सकता है, केमिकल हो सकता है, रेडिएशन हो सकता है, किसी के भी थ्रू अगर जो बर्न है वो स्किन में इंजुरी कॉज कर रहा है तो that is called burn. Okay, तो क्या है ये burn, it is a type of the injury to the skin, it is a type of the injury, ये एक टाइप का इंजुरी होता है टू the skin. Skin में एक टाइप की इंजुरी होती है, साथ ही साथ अदर टिश्यूज और other tissues. Okay, caused by the heat, cold, electricity, chemical and radiation. Caused by the heat, cold, electricity, chemical और radiation. Radiation में क्या है आपका सनबर्न। ओके, इसमें क्या है आपका सनबर्न। अब इसमें आपका क्या है, the burn क्या है, ये एक टाइप का स्किन इंजुरी होता है, ठीक है, जिसमें स्किन में और उसके टिश्यूज में क्या करता है, इंजुरी कॉज करता है। और इसका रीजन क्या है, क्यों कॉज करता है, heat, excessive heat, excessive cold, excessive electricity, excessive chemical और एक्सेसिव रेडिएशन। किसी भी चीज का अगर एक्सेसिव हो रहा है, स्किन में जो कांटेक्ट है अगर वो एक्सेसिव हो रहा है तो उस कंडीशन में क्या कॉज करेगा आपका, बर्न कॉज करेगा। ओके, बर्न मतलब होता है आपका जलन, जलना, जो आप यूजुअली आप जानते ही होंगे। ओके, तो इस कंडीशन में आपका क्या है, most burn are due to the heat from the Hot liquid. जो मेनली जो बर्न होता है वो किसके, मेनली जो बर्न किसमें कॉज करता है, heat from the hot liquid, मतलब इसमें आएगा, या सॉलिड एंड फायर, मतलब किसमें किसमें बर्न कॉज करता है आपका, most burn caused by hot liquid, solid, hot liquid, solid and fire, जो आग लगता है। ओके, तो ये जाने जो मोस्टली जो बर्न जो होता है वो बहुत ज़्यादा अगर गर्म कोई लिक्विड है लाइक तेल है या फिर कुछ ऐसे ऑयल है जो बहुत ज़्यादा क्या करते हैं स्किन को डैमेज कर सकते हैं, तो वो सारी की वजह से भी लिक्विड से भी कॉज करता है, सॉलिड वेव से भी, या फिर फायर। इससे क्या होता है बर्न जो होता है वो मेनली अफेक्टेड होता है स्किन में और ये चीज़ इसके कॉज करता है। Then आता है आपका जो mostly burn only affected the skin, skin में ही अफेक्टेड होते हैं। स्किन के कहाँ पे मेनली जो अफेक्टेड होते हैं वो आपका एपिडर्मिस और डर्मिस लेयर में। जैसे मेरे को जैसे लाइक अभी घर में आप सब्जी बनाते हैं तो तेल जो है वो अगर आपके हाथ में मतलब आपके हाथ में उसके छींटे आ गए तो उस कंडीशन में क्या होता है आपका क्या डैमेज करेगा ये एपिडर्मिस और डर्मिस लेयर को। तो मोस्टली जो बर्न अफेक्टेड जो होता है वो स्किन में कहाँ पे होता है, एपिडर्मिस और dermis layer. Mostly affected burn on the skin कहाँ पे, एपिडर्मिस और डर्मिस लेयर। आपने स्किन का एनाटॉमी पढ़ा होगा फर्स्ट ईयर में, आपको पता होगा ऊपर भी जो होता है वो आपका एपिडर्मिस आता है, then जो सेकंड लेयर जो होता है वो आपका डर्मिस लेयर होता है। ओके, तो मेनली जो अफेक्ट करता है वो आपका एपिडर्मिस और डर्मिस लेयर में अफेक्ट करता है। ये rarely deeper tissues like a muscles, bone या ब्लड वेसल्स में इंजर्ड को मतलब ये बोल सकते हैं बहुत रेयरली कॉज करता है। जो बहुत ज़्यादा रेयरली होगा कि वो टिश्यूज़ में जैसे टिश्यूज़ के अंदर जो मसल्स हैं, बोन है या ब्लड वेसल्स है, उसमें बहुत ज़्यादा रेयरली कॉज करता है इंजर्ड, क्योंकि ये बहुत अगर एक्सट्रीम लेवल का अगर बर्न हो रहा है, इंसान अगर पूरी तरह जल गया तो ही ऐसा होता है कि अगर वो अंदर के इंटरनल जो हमारे टिश्यूज ब्लड वेसल्स है उन्हें डैमेज करेगा, वरना क्या होता है ये एपिडर्मिस और डर्मिस लेयर पे ही जो बर्न है वो अफेक्टेड होता है। ओके, तो ये हमारा बर्न है। बर्न जो होता है वो एक टाइप की स्किन इंजुरी होती है जिसमें क्या होता है ये किससे कॉज करता है, एक्सेसिव हीट हो सकता है, कोल्ड हो सकता है, इलेक्ट्रिसिटी हो सकती है, केमिकल हो सकता है या रेडिएशन हो सकता है। ये सारी चीजों का अगर एक्सेसिव कॉन्टेक्ट हो रहा है स्किन में तो इस कंडीशन में आपका क्या होगा, बर्न जो है वो कॉज करेगा। ओके, then जो मोस्टली अफेक्टेड जो बर्न जो होता है वो लिक्विड, सॉलिड और फायर ही होता है, लाइक गैस होता है। ये तीनों का ही जो हॉट लिक्विड, सॉलिड और जो फायर होता है यही बर्न जो है अफेक्टेड का रीजन होता है, इसी से ही बर्न होता है। एंड साथ ही साथ मोस्टली जो बर्न है वो स्किन में कहाँ पे अफेक्ट करता है आपका, एपिडर्मिस और डर्मिस लेयर में अफेक्ट करता है। ओके, ये बहुत रेयर कॉज होता है कि अगर वो ब्लड वेसल्स, बोन या मसल्स को डैमेज करें। अब हम देखते हैं आपका causes of the burn. Burn के क्या क्या कॉजेस हैं। सबसे पहले आता है आपका thermal burn. Thermal burn, okay. तो थर्मल बर्न में आपका क्या होता है? Thermal burn are caused by exposure of flame, hot liquid, semi liquid and semi solid. मतलब यहाँ पे आ जाएगा लाइक तार, सेमी सॉलिड जो होता है उसको हम लोग तार बोलते हैं, और हॉट ऑब्जेक्ट, कोई भी हॉट ऑब्जेक्ट में अगर एक्सपोज हो रहा है स्किन का, तो किसमें किसमें होगा आपका thermal burn caused by exposure of flame, hot liquid, semi liquid, hot liquid, semi liquid या फिर semi solid and hot object. Semi solid, semi solid में आपका आता है आपका स्टीम, हॉट ऑब्जेक्ट। ओके, तो ये सारी चीजें हैं। सेमी लिक्विड में आपका क्या आ जा रहा है, सॉरी सेमी लिक्विड में आपका स्टीम आ जाएगा, सेमी सॉलिड में आपका टार आ जाएगा। ओके ओके, सेमी लिक्विड आपका स्टीम है, सेमी सॉलिड आपका टार है या फिर कोई हॉट ऑब्जेक्ट है। अगर ये सारी जो चीजें हैं, अगर कोई हॉट लिक्विड है, सेमी लिक्विड है या फिर सेमी सॉलिड है, अगर ये सारी चीजों का अगर स्किन के एक्सपोजर में आ जाती है एक्सेसिव अमाउंट में, तो उस कंडीशन में क्या क्या कहलाएगा, ये थर्मल बर्न कहलाएगा। ओके, अगर ये सारी चीजें जो होगी स्किन के कॉन्टेक्ट में आ जाएगी, स्किन के एक्सपोजर में आ जाएगी नॉर्मल से एक्सेसिव अमाउंट में। ओके, नेक्स्ट जो है आपका केमिकल बर्न। सेकंड जो है आपका केमिकल बर्न। केमिकल बर्न में क्या होगा, caused by the contact with the chemical, chemical से कॉन्टेक्ट होगा, वो केमिकल क्या हो सकता है, such as the sodium hydroxide हो सकता है, सिल्वर नाइट्रेट हो सकता है या सल्फ्यूरिक एसिड हो सकता है। सोडियम हाइड्रोक्साइड हो सकता है, सिल्वर नाइट्रेट हो सकता है, ओके, एंड या सल्फ्यूरिक एसिड हो सकता है। तो ये अगर ये किसी भी केमिकल के एक्सेसिव केमिकल के एक्सपोजर में अगर आ जाता है तो इस टाइप के जो बर्न होते हैं उसे हम लोग केमिकल बर्न बोलते हैं। नेक्स्ट जो होता है वो आपका इलेक्ट्रिकल बर्न होता है। इलेक्ट्रिकल Burn, इलेक्ट्रिकल Burn में आपका क्या होता है, they are caused by the exogenous electrical shock, like electrical shock है उसमें अगर आपका ये हो रहा है कि वो क्या करेगा आपका, it is a result to the contact with the electrical wire, मतलब इलेक्ट्रिकल वायर से अगर कॉन्टेक्ट है या high voltage of the power line, electrical wire and high voltage of power line, okay, electrical wire या high voltage of power line के कांटेक्ट में अगर आ रहा है पर्सन तो। नेक्स्ट है आपका radiation burn. Radiation burn, radiation burn जो होगा उसमें क्या होगा आपका, caused by the exposure of the UV light, tanning booth, UV light, tanning booth, और क्या है आपका रेडिएशन थेरेपी, सन लैम्प्स या फिर एक्सरे, सन लैम्प्स या फिर आपके आ जाएंगे एक्सरे, या फिर जो सबसे ज्यादा इफेक्टिव रहता है वो क्या है आपका सन बर्न। ओके, तो ये सारी चीजें जो हैं यूवी लाइट के रेस में, टैनिंग बूथ के बेस में, ये सारी चीजों में, जैसे जिम और सैलून जो होते हैं, ओके, तो वहां पे क्या होता है, वहां पे एक बॉक्स टाइप का रहता है जिसमें जो पर्सन है उसको लटा दिया जाता है और वहां से क्या होते हैं, उन्हें रेडिएशन दिया जाता है, लाइट दिया जाता है। तो कभी कभी क्या होता है, ये जो रेडिएशन, ये जो लाइट होती है, अगर ये बहुत ज्यादा एक्सेसिव हो जाती है तो स्किन में जाके अफेक्ट करती है और स्किन को जलाने लगती है। ओके, तो ये वाला जो होता है वो टैनिंग बूथ है। रेडिएशन थेरेपी दे रहे हैं, सन लैंप हो गया, एक्सरे हो गया या फिर सन बर्न हो गया। तो मोस्ट कॉमन जो होता है एक्सरे में सन बर्न जो होता है वो बहुत ज्यादा कॉज करता है आपका रेडिएशन बर्न में। नेक्स्ट होता है आपका इनहेलेशन इंजुरी। इनहेलेशन इंजुरी या फिर आप इसे इनहेलेशन बर्न बोल सकते हैं। Caused by the exposure of the inhalation, inhaling exposure है। क्या इनहेलिंग कर रहे हैं? स्मोक है, पॉइजनिंग गैस है, स्मोक, पॉइजनिंग गैस हो गया। Then आपका फायर फ्यूम है या result to injury the airway and acute respiratory disease, resulting to injury airway and acute respiratory disease. Okay, तो ये सारे जो थे आपके ये कॉजेस है बर्न के, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कॉजेस आपको पता होने चाहिए बर्न के, क्योंकि यही सब इसी की वजह से ही मेनली बर्न जो होता है वो पेशेंट को होता है या बर्न कॉज करता है। तो पहला जो होता है वो थर्मल बर्न है आपका। थर्मल बर्न क्या होता है, ये इसमें जो एक्सेसिव एक्सपोजर स्किन में किस टाइप के बर्न, किस टाइप की चीजें आती है, flame, hot liquid, semi liquid, semi solid या फिर हॉट ऑब्जेक्ट, कोई हॉट ऑब्जेक्ट है। ओके, तो ये सारी चीजें जो होती है वो स्किन के एक्सपोजर में आती है, जिसमें सेमी लिक्विड में आपके जो स्टीम टाइप की जो चीजें होती है थोड़े से वो सेमी लिक्विड कहलाते हैं, तो वो चीजें हो गई। सेमी सॉलिड में जो टार टाइप का होता है, जो तार लाइक आप semi solid that means आप क्या बोलेंगे, थोड़ा सा आप तेल को थोड़ा और आप वो कर दो, मोटा कर दो, तो उस कंडीशन को क्या बोलेंगे, टार टाइप का जो होता है, तो उसे हम लोग सेमी सॉलिड। तो ये सारी चीजें जो है अगर ये सारी चीजें अगर एक्सपोजर में आ रही है तो इसे हम लोग क्या बोलेंगे आपका थर्मल बर्न। ओके, सेकंड जो होता है वो आपका होता है केमिकल बर्न। केमिकल बर्न में आपका क्या होता है, इसमें sodium hydroxide, silver nitrate, sulphuric, ये सारी चीजें अगर जैसे लैब होता है, जैसे हमारा केमिस्ट्री लैब होता है, तो ये सारे लैब में क्या होते हैं, ये सारी चीजों को केमिकल्स वहां पे प्रेजेंट होते हैं। तो ये जो केमिकल्स है अगर इसका क्या होता है, और सबसे बड़ी बात वहाँ लाइक किसी फैक्ट्री वगैरह में भी जो केमिकल रिलेटेड फैक्ट्रीज होती है वहां पे काम होता है, तो वहां पर भी अगर इसका ये कहीं किसी वर्कर्स के ऊपर बहुत ज्यादा अमाउंट में गिर जाता है तो उस कंडीशन में भी क्या होता है, स्किन को पूरा डैमेज कर देता है और पूरे स्किन जो होता है वो बर्न हो जाती है। तो इसे हम लोग बोलते हैं आपका केमिकल बर्न। थर्ड वन होता है आपका इलेक्ट्रिकल बर्न। इलेक्ट्रिकल बर्न में आपका क्या होता है, इलेक्ट्रिकल वायर और हाई वोल्टेज पावर लाइन जो होती है वो क्या करती है, अगर वो बॉडी के एक्सपोज में आ जाती है। तो बॉडी के एक्सपोज में आ जाती है तो ये क्या करेगी, आपके बॉडी को पूरा जलाएगी, स्किन को पूरा जलाएगी और आपके डर्मिस और एपिडर्मिस लेयर के बाद में आपका जो अंदर का जो ब्लड वेसल्स है, बोन है, मसल्स है, ये सारी चीज को जाके डैमेज करती है। कौन? आपकी इलेक्ट्रिकल बर्न। Then आता है आपका रेडिएशन बर्न। रेडिएशन बर्न में क्या होता है, यूवी लाइट हो गया, यूवी अल्ट्रावायलेट लाइट्स हो गए, रेज हो गए, वो टैनिंग बूथ हो गया जो मैं आपको बताई, जिम या सैलून में जो एक टाइप का जो बॉक्स होता है जिसमें पर्सन को लिटाते हैं और वहां पे उन्हें एक एक्सपोजर देते हैं, लाइट का एक्सपोजर देते हैं, तो उस कंडीशन में भी क्या होता है, अगर वो एक्सपोजर बहुत ज्यादा हो गया है तो उस कंडीशन में भी स्किन जो होती है वो जल जाती है। Radiation therapy such as the lamp या एक्सरे, ये सारी चीजों की वजह से अगर ज्यादा होता है तो स्किन बर्न होता है। और मेनली जो स्किन बर्न होता है वो किसमें होता है, most common sunburn, sunburn में स्किन बर्न होता है। नेक्स्ट जो है आपका इनहेलेशन इंजुरी। इनहेलेशन इंजुरी में आपका क्या होता है, स्मोक है, दूसरा है आपका पॉइजनिंग गैस, अगर पॉइजनिंग गैस है उस कंडीशन में होगा। Then आपका रिजल्टिंग टू the airway, अगर कोई इंसान कंटिन्यू स्मोक कर रहा है या फिर जो गैसेस पॉइजनिंग जो ले रहे हैं तो उस कंडीशन में स्मोक है, वीड है, ये सारी चीजें क्या करती है, जो एयरवे को क्या करती है, ऑब्स्ट्रक्ट करने का काम करती है, एयरवे में इंजुरी करने का काम करती है, जिससे जो पर्सन को क्या हो सकता है, एक्यूट रेस्पिरेटरी डिजीज जो है वो कॉज कर सकता है। ओके, तो ये हमारे कुछ कॉजेस थे बर्न के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। I hope so आपको ये समझ में आया होगा। अब हम लोग कॉजेस के बाद हम लोग देखेंगे क्लासिफिकेशन बर्न का। नेक्स्ट जो है वो आपका है classification, classification of the burn. Okay, classification हमारा according to the burn depth होगा, ठीक है। क्लासिफिकेशन है आपका according to the burn depth, burn के डेप्थ के अकॉर्डिंग हम क्लासिफिकेशन करेंगे। ओके, तो पहला जो होता है वो आपका होता है superficially partial thickness burn. First है आपका Superficial partial thickness of burn. Okay, ये हमारा फर्स्ट है। इसे हम लोग क्या बोलते हैं और first degree of burn. Okay, तो पहला है आपका superficial partial thickness of burn, इसे हम लोग फर्स्ट डिग्री बर्न बोलते हैं। ओके, तो ये फर्स्ट डिग्री बर्न में क्या होता है, damage the outer layer of the skin. Simple सा चीज है, क्या डैमेज करेगा ये हमारा first degree burn? Outer layer, epidermis layer, damage the outer layer of the skin. Outer layer हमारा क्या है आपका एपिडर्मिस लेयर। ओके, ये इसको क्या करेगा, सबसे पहले ये मेरा आउटर लेयर को डैमेज करेगा, उसके बाद क्या होगा, आउटर लेयर डैमेज करेगा। तो इस कंडीशन में जो मेरा साइन एंड सिम्टम्स है, ओके, साइन एंड सिम्टम्स में क्या होगा, रेडनेस होगा। सबसे पहले तो वो एरिया रेड हो जाता है, आपको भी पता है, सबको ये थोड़ा बहुत हुआ ही होगा। माइनर पेन होगा, ज्यादा नहीं होता है, मतलब बोल सकते हो बियरेबल पेन होता है, सहनीय होता है। स्वेलिंग हो सकता है। ओके, then आपका skin is dry without blister, skin is dry without blisters. ये आपका जो बर्न है इसमें आपका ये ब्लिस्टर वर्ड बहुत ज्यादा आएगा। ब्लिस्टर वर्ड जो होते हैं इसका मतलब होता है जो फफोड़े पड़ना बोलते नहीं है, लाइक जो फोड़े टाइप का हो जाते हैं, फफोड़े टाइप का, लाइक वो जो होता है। ओके, और जो फफोड़े टाइप के हो जाते हैं और उसमें क्या होता है, पस भर जाता है, पानी भर जाता है, तो उसे हम लोग मेन ब्लिस्टर बोलते हैं। ये ब्लिस्टर वर्ड अभी जो बर्न है बहुत ज्यादा यूज होगा, तो आप इसमें कंफ्यूज मत होना। ब्लिस्टर का मतलब होता है वही फफोड़े पड़ जाना, उसमें पानी भर जाना। तो इसमें सबसे पहले आपका साइन एंड सिम्टम्स में क्या होता है, रेडनेस होगा, ऑब्वियस सी बात है, मेरा एपिडर्मिस लेयर कॉज किया है। पेन होगा, माइनर पेन हो सकता है, स्वेलिंग हो सकता है, स्किन ड्राई होगी विदाउट ब्लिस्टर, मतलब स्टार्टिंग में कोई ब्लिस्टर वगैरह नहीं होता है, स्किन बस ड्राई होती है। हीलिंग टाइमिंग इसका क्या होता है, 3 to 6 days. Healing timing इसका क्या है आपका, हीलिंग टाइम आपका है 3 to 6 days.
3 to 6 days इसकी हीलिंग टाइम है। हीलिंग टाइम जो मतलब 3 से 6 दिन में ऑटोमेटिक ये हो जाता है। ऑब्वियसली जैसे तेल वेल का छींटा हमको पड़ता है, आपने देखा होगा कि ज़्यादा दिन तक नहीं रहता, 3 से 4 दिन में अपने आप वो ठीक हो जाता है। कभी कभी जैसे हम लोग जैसे लाइक माचिस जला रहे हैं तो उस कंडीशन में भी हमारे अगरबत्ती हमारे स्किन में लग जाता है। कभी कभी कुछ इस टाइप के जो जल जाता है, थोड़ा सा होता है, थोड़ा रेडनेस होता है, थोड़ा दर्द होता है और उसके बाद वो 3 से 6 दिन में अपने आप ठीक हो जाता है। ओके, अब हम लोग जो सेकेंड पढ़ते हैं वो है आपका deep partial thickness burn. Second क्या है आपका? Deep partial thickness of burn. इसे हम लोग क्या बोलते हैं? Second degree of burn. Okay, deep partial thickness burn है, ये आपका क्या कहलाता है? आपका second degree of the burn कहलाता है। Okay, second degree of the burn, इसमें क्या होता है? Second degree of the burn damage the both outer layer, मतलब ये क्या करेगा, दोनों आउटर लेयर को डैमेज करेगा, and underlying the tissue layer epidermis और डर्मिस लेयर। मतलब यहाँ पे क्या बोलोगे, यहाँ पे बोथ आउटर और अंडर लेयर ऑफ टिश्यू दोनों को डैमेज करेगा, outer and under layer, damage of the outer and under layer of skin. Okay, ये किसको डैमेज कर रहा है आपका? Outer and under layer of the skin, that means आपका एपिडर्मिस और dermis layer, epidermis and dermis layer. मतलब ये स्किन का क्या करेगा, आउटर लेयर और आपका अंडर लेयर, मतलब ये दोनों लेयर को आपका डैमेज करेगा। उसमें क्या आता है आपका एपिडर्मिस और डर्मिस लेयर। ओके, तो साइन एंड सिम्टम्स में क्या होगा, इसमें ब्लिस्टर होगा, मतलब लाइट ब्लिस्टर होगा। साइन एंड सिम्टम्स में आपका क्या होगा, ब्लिस्टर इसमें होगा, सीवियर पेन भी होगा, सीवियर पेन होगा, रेडनेस होगा। ओके, तो इस कंडीशन में क्या क्या होगा, ब्लिस्टर होगा, वहां पे थोड़े से फफोले आएंगे और उसके बाद आपके सीवियर पेन होगा और रेडनेस होगा। इसका जो हीलिंग टाइमिंग है वो क्या है, हीलिंग टाइमिंग क्या है? It depend on the severity of the burn. Burn की सीवियरिटी पे डिपेंड करता है। कभी कभी ये क्या करता है, 1 से 3 वीक तक, मतलब 3 वीक तक भी हीलिंग करता है। कभी कभी ऐसा होता है कि 1 to 2 week में भी ये हीलिंग हो जाता है। तो इसमें क्या बोलोगे? It depend on the severity of burn. Burn की सीवियरिटी पे डिपेंड करता है। कभी कभी मेनली जो होगा वो आपका 1 to 3 weeks रहेगा, बट कभी कभी क्या होता है 1 to 2 weeks में भी ये क्या होता है हो जाता है 1 to 2 weeks में भी। बट कभी कभी क्या होता है इसको जो है वो टाइम लगता है आपका, बोल सकते हो 1 to 3 weeks हो सकता है। ओके, तो हम लोग क्लासिफिकेशन है जिसमें हम लोग जो अभी देखे हैं according to the burn depth, मतलब बर्न की जो डेप्थ है उसके अकॉर्डिंग हम लोग क्लासिफिकेशन देख रहे हैं। तो उसमें हमारा है पहला superficial partial thickness of the burn. Superficial partial thickness of the burn में आपका आता है first degree of the burn, जिसमें जो डैमेज होगा वो कहाँ पे होगा, outer layer of the skin, skin के आउटर लेयर पे होगा डैमेज, मतलब एपिडर्मिस लेयर पे होगा। ओके, then आता है इसमें आपके ये बोलोगे साइन एंड सिम्टम्स। तो इसमें क्या सिम्टम्स शो होंगे? रेडनेस होगा, माइनर पेन होगा, मतलब ज्यादा पेन नहीं होगा, स्वेलिंग होगा, और skin is the dry without blister, जो स्किन जो होगा वो ड्राई हो जाएगा विदाउट ब्लिस्टर, मतलब फोफोले नहीं आएंगे। हीलिंग टाइमिंग इसका जो होगा वो आपका 3 to 6 days का रहेगा। सेकंड जो होता है वो आपका deep partial thickness burn. Deep partial thickness burn जो होता है वो second degree of the burn कहलाता है। इसमें जो स्किन का कौन सा लेयर, एपिडर्मिस और डर्मिस लेयर कॉज करता है, मतलब दोनों लेयर, आउटर और अंडर लेयर। ओके, तो इसमें क्या होता है सिम्टम्स में ब्लिस्टर हो सकता है, सीवियर पेन हो सकता है और रेडनेस हो सकता है। ओके, then उसमें आता है आपका healing timing is depend on the severity of the burn. Burn की सीवियरिटी पे डिपेंड करती है। मोस्टली जो होता है वो 1 to 3 week होता है या फिर 1 to 2 weeks में भी ये हो जाता है। ओके, तो ये किस है, बर्न की सीवियरिटी के ऊपर ये चीज डिपेंड करती है। तो होप सो आपको ये चीज समझ में आया होगा कि फर्स्ट डिग्री बर्न और सेकंड डिग्री बर्न क्या होता है। ये बहुत ईजी है, लाइक इसमें ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत है नहीं। फर्स्ट डिग्री और सेकंड डिग्री बर्न में ये एपिडर्मिस लेयर में कॉज करता है, ये एपिडर्मिस और डर्मिस लेयर में कॉज करता है। ओके, नेक्स्ट जो है हमारा सेकंड डिग्री तक हमने पढ़ लिया, अब नेक्स्ट हम क्या पढ़ेंगे आपका third degree of the burn. Okay, नेक्स्ट जो था हमारा तीसरा, थर्ड पॉइंट क्या था? फुल थिकनेस वुंड। जो हम लोग का जो थर्ड है वो क्या है? Full thickness of wound. Full thickness of wound, इसे हम लोग क्या बोलते हैं आपका? Third degree of burn. Okay, ये जो full thickness of the wound है इसमें आपका है, ये आपका third degree of the burn. इसमें क्या होता है, बर्न में extend to the epidermis, dermis and subcutaneous tissue. इसमें जो बर्न जो होता है वो एक्सटेंड हो जाता है, मतलब बर्न जो होता है वो आगे बढ़ जाता है, कहाँ से? एपिडर्मिस से, epidermis to dermis, sorry epidermis to dermis, dermis to subcutaneous tissue. This are extend of burn. Burn जो होगा वो क्या होगा? एक्सटेंड हो जाएगा, कहाँ से? Epidermis to dermis and subcutaneous tissue. Okay, इसमें जो होगा वो बर्न जो होगा वो एक्सटेंड हो जाएगा epidermis to dermis then subcutaneous tissue में। ओके, तो इसमें क्या क्या होता है? Sign and symptoms, surface the area look dry and waxy and white. Sign and symptoms इसका क्या होगा? जो सरफेस एरिया है, जो उसका आउटर एरिया है वो क्या हो जाएगा? Look like a dry and waxy white, look like dry and waxy white हो जाएगा। ओके, मतलब लाइक थोड़ा सा ये समझ रहे हो, लाइक जैसे क्या बोल सकते हैं उसको, लाइक हल्का सा मतलब सॉफ्ट हो जाएगा। जैसे हमारा स्किन सॉफ्ट है, इसको और थोड़ा सॉफ्ट कर दो, जैसे गलता है कोई चीज तो कैसा होता है, मतलब थोड़ा सा सेमी लिक्विड फॉर्म में होता है, तो वो वैसा दिखने लगेगा, वैक्सी वाइट टाइप का दिखने लगेगा, थोड़ा सा ड्राई रहेगा और वैक्सी वाइट रहेगा। जैसा उसमें ये बोलोगे कि अगर आप उसको हल्का सा नोचोगे तो उस कंडीशन में वो सीधा ब्लड निकलने लग जाएगा। ओके, then आता है ये लेदरी और ब्राउन, मतलब जो लेदर का कलर होता है, Leathery and brown, मतलब जो हल्का सा ब्राउन कलर टाइप का होता है वैसा भी वो दिखने लग जाएगा। साथ ही साथ क्या होगा, little and no pain and the area may feel numb, ठीक है, इसमें पेन नहीं होगा, इसमें पेन नहीं होगा इस कंडीशन में, ये आपको पता होना चाहिए। बस क्या होगा, जो एरिया जो होगा वो क्या हो जाएगा, नम हो जाएगा, नमनेस हो जाएगा वहां पे। ओके, साथ ही साथ क्या होगा, ये क्यों होगा, because of that area may feel numb because of that nerve damage, because of nerve damage. Okay, first और सेकंड डिग्री का जो साइन एंड सिम्टम्स है उसको आप थोड़ा फेंक के भी लिख सकते हो, मतलब वो थोड़ा सा सिमिलर है। लेकिन जो थर्ड डिग्री जो बर्न होता है जिसमें आपका फुल थिकनेस ऑफ वुंड जिसे हम लोग बोलते हैं ऑफ बर्न, तो ये जो होता है इसमें थोड़े से क्या होते हैं आपके, क्या हो रहे हैं, एक्सटेंड हो रहे हैं बर्न। एक्सटेंड मतलब epidermis to dermis, dermis to आपके सबक्यूटेनियस टिश्यूज लाइक मसल्स, ये सारी जगह में ये बर्न जो है वो एक्सटेंड हो रहे हैं। ओके, तो उस कंडीशन में आपका क्या होगा, जो सरफेस एरिया जो होगा वो क्या होगा, थोड़ा ड्राई हो जाएगा, क्योंकि क्या है मेरा एपिडर्मिस डर्मिस लेयर वैसे भी निकल चुका है, तो बचा सिर्फ सबक्यूटेनियस टिश्यू है, वो भी निकलने को ही है। तो उस कंडीशन में वो जो एरिया है वो क्या होगा, थोड़ा सा ड्राई लगेगा, वैक्सी व्हाइट होगा, हल्का पिंक रेडनेस नहीं दिखेगा इसमें, व्हाइट दिखेगा वो एरिया, क्योंकि निकल चुका है लेयर। ओके, क्योंकि अभी जो मेरा एपिडर्मिस लेयर निकलता है तो हल्का पिंक दिखाई देता है, वो निकलने के बाद व्हाइट दिखाई देगा, थोड़ा वैक्सी व्हाइट दिखाई देगा, थोड़ा सा ब्राउन दिखाई देगा, लेदरी ब्राउन, एंड वो एरिया में पेन नहीं होगा। पेन क्यों नहीं होगा, क्योंकि वहां का जो नर्व है वो क्या हो जाएगा, डैमेज हो जाएगा। नर्व डैमेज हो जाएगा तो क्या होगा, वहां पे कोई सेंसेशन ही नहीं हो पाएगा। सेंसेशन को जो सेंसरी न्यूरॉन है वो क्या करेगा, सेंसेशन को उस एरिया पे सप्लाई ही नहीं कर पाएगा। तो उस कंडीशन में यहाँ पे पेन नहीं होगा और ये एरिया जो होगी वो नमनेस हो जाएगी। नमनेस that means क्या हो रहा है, वो एरिया सुन्न पड़ जाएगी। ओके, तो ये जो सिम्टम्स है आपका थर्ड डिग्री बर्न में होता है। Then आता है वेरी डीप और फोर्थ डिग्री बर्न, जो हमारा चौथा है वो क्या है, very deep and fourth degree of burn. Okay, इस कंडीशन में क्या होता है, ये very deep and fourth degree of the burn होता है। इस कंडीशन में क्या होता है, this degree burn may extend up to muscles, bones and tendons. ये कहाँ पे चला जाएगा, ये एक्सटेंड होगा। वो कहाँ से एक्सटेंड हुआ, epidermis to dermis, dermis to subcutaneous. ये कहाँ पे एक्सटेंड होगा, extend the burn up to Extend the burn up to कहाँ गया, कहाँ से कहाँ तक, muscles, bone and tendons, muscles, bone and tendons, ये यहां तक एक्सटेंड हो जाएगा आपका जो बर्न है। और ये क्या होता है, वुंड क्या करेगा, black and sensation completely absent, वहां पे वुंड हो जाएगा, सेंसेशन एब्सेंट हो जाएगा और extremely involve to amputation में भी रिक्वायर्ड। मतलब क्या हो गया, वुंड हो गया, सेंसेशन, इसमें यहाँ पे ये बोलेंगे वुंड जो होगा वो ब्लैक एंड हो जाएगा, पूरा नेक्रोसिस फॉर्म कर लेगा, सेंसेशन कंप्लीटली एब्सेंट, सेंसेशन जो होगा वो कंप्लीटली एब्सेंट हो जाएगा। ओके, और नेक्स्ट आपका क्या होगा, if the need, अगर नीड है तो क्या करेंगे, amputation may be required, if need amputation may be required. Okay, तो इस कंडीशन में क्या होता है, ये कहाँ मसल्स तक बर्न जो है वो मसल से बोन, बोन से टेंडन्स तक अपना जाएगा, वहां तक मसल जाने के बाद जो वुंड है वो टोटल ब्लैक एंड हो जाएगा, टोटल ब्लैक हो जाएगा because of that necrosis. Sensation completely absent हो जाएगा क्योंकि नर्व पूरा डैमेज हो चुका है। उसके बाद अगर सेंसेशन भी एब्सेंट हो गया तो वो जो एरिया है वो कुछ काम ही नहीं आएगा। तो उस कंडीशन में एम्पुटेशन की भी रिक्वायर्ड पड़ती है, उस एरिया को हम लोग रिमूव कर देते हैं। एम्पुटेशन में क्या होता है, जो लिम्ब है, जो एरिया है उसे रिमूव करना ही एम्पुटेशन कहलाता है। ओके, तो उस कंडीशन में हमारे हमको एम्पुटेशन की भी रिक्वायर्ड होती है। ओके, तो ये था आपका according to the depth of the burn, burn का जो अकॉर्डिंग टू the depth हम लोग क्लासिफिकेशन देखे थे, उसमें सबसे पहले जो था आपका वो था आपका first degree burn. Okay, first degree burn को हम लोग क्या बोलते हैं, superficially partial thickness of the burn. मतलब इसको superficially partial thickness of the burn है, इसमें जो बर्न है वो कहाँ अफेक्ट करता है, आपके एपिडर्मिस लेयर में अफेक्ट करता है, मतलब आउटर लेयर में अफेक्ट करता है। तो इसका साइन एंड सिम्टम्स आपका क्या होगा, रेडनेस होगा, पेन होगा, माइनर पेन, स्वेलिंग हो सकता है। हीलिंग टाइमिंग 3 to 6 days तक रहेगा क्योंकि वो ऊपर में अफेक्ट कर रहा है। सेकंड जो होता है वो डीप पार्शियल थिकनेस बर्न होता है। डीप पार्शियल थिकनेस बर्न में ये second degree of the burn होता है। इसमें क्या होता है, जो बर्न है वो एपिडर्मिस टू डर्मिस लेयर में कॉज करेगा, मतलब आउटर टू अंडर लेयर में कॉज करेगा। इसमें हल्के ब्लिस्टर हो सकते हैं, सीवियर पेन होगा, रेडनेस होगा। Healing timing depend on the severity, like वो 1 to 3 weeks में भी हो सकता है, 1 to 2 weeks में भी हो सकता है।
Then हमने पढ़ा आपका third one is a full thickness wound. Full thickness of the wound and burn, that means that is a third degree of the burn. इसमें जो बर्न है वो एक्सटेंड होगा, कहाँ एक्सटेंड होगा? Epidermis to dermis, dermis to आपका सबक्यूटेनियस टिश्यू तक आपका जो बर्न है वो एक्सटेंड होगा। इसमें क्या होगा, जो सरफेस एरिया है वो ड्राई हो जाएगा, वैक्सी वाइट होगा और थोड़ा लेदरी और ब्राउन कलर का होगा। इस एरिया में कोई पेन नहीं होगा और इस एरिया में क्या होगा, पेन नहीं होगा और वो एरिया नमनेस हो जाएगा। That means क्या हो जाएगा, सुन्न पड़ जाएगा because of the nerve damage. वहां का जो नर्व है वो डैमेज हो गया है। ओके, then आपका आता है नेक्स्ट जो होता है वो आपका वेरी डीप, that means आता है fourth degree of the burn. Fourth degree of the burn में आपका क्या होता है, extend the burn up to the muscles, bone and tendons. जो बर्न है वो एक्सटेंड हो जाएगा, मसल्स में जाएगा, बोन में जाएगा, टेंडन्स में जाएगा। तो वुंड जो है वो टोटल ब्लैक एंड हो जाएगा, ब्लैक हो जाएगा, सेंसेशन कंप्लीटली एब्सेंट हो जाएगा। और if that condition amputation की हमको जरूरत पड़ सकती है क्योंकि सेंसेशन एब्सेंट है वहां पे, तो हमको वो जो एरिया है उसे हम लोग कट करके निकालना पड़ेगा, ओके, रिमूव करना पड़ेगा। तो ये था आपका done burn according to the burn depth. अब हम लोग इसका नेक्स्ट क्लासिफिकेशन देखेंगे, वो होगा क्लासिफिकेशन बी। ओके, वो किसके अकॉर्डिंग होगा? According to the body surface area. B जो है वो है आपका according to body surface area. Okay, so ये आपका नेक्स्ट क्लासिफिकेशन था according to body surface area. इसमें बहुत सारा बना हुआ है इसमें प्रोसीजर, बट हम लोग इसमें देख रहे हैं आपकी rule of 9 body surface area. Rule of 9 इसमें आता है, it was the first introduced by the Alexander Wellness ने दिया था इसे। ओके, कौन दिया था? अलेक्जेंडर वेलनेस ने दिया था। कब दिया था? 1951। ओके, रूल ऑफ 9 इन्होंने बनाया था। इसमें क्या बोला था, ये एक ऐसा टूल यूज किया था pre hospital and emergency cases में, जिसमें हम लोग क्या करते हैं, टोटल बॉडी सरफेस एरिया जो है हम लोग इसमें एस्टिमेट करते हैं अफेक्टेड बाय the burn. जो बर्न से अफेक्टेड हुआ है उसके टोटल बॉडी सरफेस एरिया का हम लोग एस्टिमेट निकालते हैं कि कितना परसेंट उन्हें बर्न हुआ है। तो इसमें क्या करेंगे, that is a use to the tool used for pre hospital and emergency.
Tool used for pre hospitals and emergency, जिसमें आपका क्या किया था, ये एस्टिमेट किया था total body surface area affected by the burn, estimated to total body surface area affected by burn. Okay, इसमें ऐसा एस्टिमेटेड लगाए थे जो टोटल बॉडी सरफेस एरिया जो है जो कि बर्न से अफेक्टेड हुआ है उसका हम लोग क्या किए थे, एस्टिमेट लगा के हम लोग परसेंट निकाले थे। तो उसमें आता है measurement of the body surface is required the estimated the fluid requirement. Okay, तो इसमें बॉडी सरफेस एरिया की जो हम लोग इसकी रिक्वायर्ड क्यों हुई थी, इसके मेजरमेंट की क्या एस्टिमेट करने के लिए फ्लूइड रिक्वायरमेंट को, कि जो पेशेंट है उसको कितना फ्लूइड हमको देना चाहिए, वो फ्लूइड मेजरमेंट करने के लिए हम लोग को बॉडी सरफेस एरिया को की रिक्वायर्ड थी उसे मेजर करने के लिए। ओके, तो इसमें जो है आपका बॉडी सरफेस एरिया जो था वो बॉडी पार्ट था। बॉडी पार्ट में एस्टिमेटेड बॉडी सरफेस एरिया है जिसमें आपका एडल्ट और चिल्ड्रंस का डिवाइड किया गया है, जिसमें आपका जो बॉडी पार्ट है, बॉडी पार्ट, ओके, नेक्स्ट है estimated body surface area, estimated body surface area जिसमें आपका आता है एडल्ट एंड चिल्ड्रन। ओके, तो इस कंडीशन में आपका क्या होता है, अगर एंटायर है ना, यहाँ पे entire left arm, entire left arm 9%, children भी 9% होगा। ओके, then आता है entire right arm 9% होगा, चिल्ड्रन भी 9% होगा। ओके, then आता है entire head, entire head 9% adult में होगा, 18% चिल्ड्रन में होगा। ओके, then आता है आपका एंटायर चेस्ट, entire chest, entire chest आपका 9% and 9%, entire abdomen, entire back, entire leg. Okay, entire leg में आपका राइट लेग आएगा और लेफ्ट लेग आएगा, entire right leg, entire left leg. Okay, and then last जो होगा आपका ग्रोइन रीजन जो होगा, जेनाइटल एरिया, ग्रोइन रीजन जो होगा वो आपका 1% एडल्ट में, 1% आपका चिल्ड्रन में होगा। ओके, तो यह जो आपका एब्डोमेन था वो कितना होगा, 9-9% होगा एब्डोमेन जो है आपका। बैक जो है आपका 18% होगा, लेग है आपका 18%, 18% और ये 13.5% होगा। ओके, जो लेग है आपका ये 18% है राइट और लेफ्ट, और ये 13.5% है चिल्ड्रन में, 13.5% है। ओके, तो ये है मेरे नोट्स में ये सारी चीज़ें अच्छे से अवेलेबल है, क्लियरली आपको जो अच्छे से समझ में आ जाएगी। तो इसमें जो था हमने थोड़ा बॉडी सरफेस एरिया को परसेंट वाइज इन्होंने जो अलेक्जेंडर वेलनेस है इन्होंने डिवाइड कर दिया था, जिससे हम लोग क्या कर सकते हैं, एस्टिमेट लगा सकते हैं कि जो बॉडी सरफेस एरिया है उसमें कितने कितने परसेंट जो है वो उसका जो पेशेंट है वो जला हुआ है, उसको बर्न हुआ है। ओके, तो उसमें आता है एंटायर आपका जो लेफ्ट आर्म है, एंटायर लेफ्ट आर्म जो होगा वो आपका क्या होगा, 9% एडल्ट में होगा, चिल्ड्रन में भी 9% होगा। फिर एंटायर राइट आर्म जो है वो भी 9% होगा, 9% होगा चिल्ड्रन में। हेड जो होगा वो एडल्ट में आपके 9% होगा और चिल्ड्रन में आपका 18% होगा, क्योंकि सरफेस ऑफ the head जो होती है वो चिल्ड्रंस की बड़ा होता है। ओके, तो वो उस कंडीशन में इसका 18% होगा। Then आता है चेस्ट जो होगा वो दोनों का सेम होगा 9-9%, एब्डोमेन भी सेम रहेगा। बैक जो रहेगा वो आपका कितना रहेगा, 18% रहेगा दोनों का। Then leg जो होगा वो क्या होगा, 18-18% रहेगा, बट जो चिल्ड्रन का होगा 13.5 एंड 13.5 रहेगा, because of that leg जो होता है वो छोटा रहता है चिल्ड्रन का। ओके, तो वो 13-13.5% अफेक्ट करेगा। ग्रोइन रीजन जो होगा, ग्रोइन रीजन जो होगा वो क्या होगा, 1-1% आपका अफेक्ट करेगा। Okay, genital area. तो ये है आपका टोटल बॉडी सरफेस एरिया कि कितना कितना परसेंट एस्टिमेट लगा के इन्होंने ऐसा डिवाइड किया हुआ है। नेक्स्ट जो है हम लोग इसमें देखेंगे आपका पैथोफिजियोलॉजी।
Pathophysiology due to the etiological factor. Okay, due to the etiological factor क्या हुआ, बर्न इंजुरी हुआ, ऑब्वियसली बात है। बर्न इंजुरी हुआ तो फिर क्या होगा, इंफ्लामेशन होगा, इंफ्लामेशन होगा, हिस्टामिन रिलीज होगा। फिर क्या होगा, इंफ्लामेशन होगा, हिस्टामिन रिलीज होगा, कैपिलरी परमेबिलिटी जो होगी वो इंक्रीज हो जाएगी, कैपिलरी परमेबिलिटी जो होगी वो इंक्रीज होगी। Then क्या होगा, फ्लूइड लीक हो जाएगा and less from injury side, fluid leaks and less from injury side, then hypovolemia and then shock होगा। ओके, तो ये था आपका पैथोफिजियोलॉजी। बहुत इजी है पैथोफिजियोलॉजी, ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं। Due to the etiological factor, like जो मैंने आपको इतने सारे बताए थे आपको, थर्मल, केमिकल, इनहेलेशन, ये सारे जो किसी भी फैक्टर की वजह से आपको जब बर्न होता है तो इंजरी कॉज करती है। ओके, इंजरी होता है तो वहाँ पे इंफ्लामेशन हो जाता है, इंफ्लामेशन होगा तो हिस्टामिन रिलीज होगा। हिस्टामिन क्या करता है, इंफ्लामेशन को प्रोड्यूस करने का काम करता है। मतलब ये क्या करता है, हिस्टामिन का मेन काम होता है इंजुरी, कोई भी प्रॉब्लम को होने के लिए हिस्टामिन का रिलीज होना जरूरी है, क्योंकि ये सारा प्रॉब्लम जो है वो हिस्टामिन से ही होता है। ओके, बॉडी में प्रॉब्लम हुआ, इंजुरी हुई, इन्फेक्शन हुआ, ट्रॉमा हुआ, तो वो सब क्या करेगा, हिस्टामिन तब रिलीज हो जाएगा, उसकी वजह से इंफ्लामेशन को कॉज करता है। फिर क्या होता है, कैपिलरी परमेबिलिटी जो होती है वो क्या होती है, इंक्रीज हो जाती है। क्या होता है, हिस्टामिन रिलीज हुआ, हिस्टामिन रिलीज हुआ तो वहां पे क्या हो रहा है, इंफ्लामेशन हो रहा है, रेडनेस हो रहा है, स्वेलिंग हो रहा है। तो वहां के जो फ्लूइड्स हैं जो क्या होते हैं, इंटरस्टिशियल स्पेस होता है उसमें क्या होते हैं, ट्रांसफर होने लगते हैं। जो लिम्फेटिक सिस्टम के जो फ्लूइड है वो क्या होंगे, उसके बीच में जो स्पेस होते हैं वहां पे क्या होते हैं, ट्रांसफर होने लगते हैं। तो कैपिलरी मेम्ब्रेन की जो परमेबिलिटी जो होती है वो इंक्रीज हो जाती है, क्योंकि इंटरस्टिशियल स्पेस में क्या होंगे, ट्रांसफर होने लगेंगे। तो यहाँ के जो ब्लड वेसल्स हैं वो क्या हो जाएंगे, उसकी थिकनेस जो है वो बढ़ती जाएगी। उस कंडीशन में fluid leak and less from the injury site, जो फ्लूइड जो होगा वो बाकी जगह से लीक होता जाएगा और इंजुरी साइड से क्या होते रहेगा, इंजुरी साइड से वो जाते जाएगा। उस कंडीशन में हाइपोवोलेमिया होगा, कम हो जाएगा वॉल्यूम और जो पेशेंट होगा वो शॉक के कंडीशन में जाएगा, क्योंकि ब्लड वेसल्स में क्या हो रहा है, वहां पे वॉल्यूम जो हो रही है उसकी कम हो रही है, तो उस कंडीशन में ना ऑक्सीजन सप्लाई हो पा रहा है ना न्यूट्रिशन सप्लाई हो पा रहा है, वो एरिया नेक्रोसिस के फॉर्म में चला गया है, तो उस कंडीशन में जो पेशेंट है वो शॉक के कंडीशन में चला जाएगा। ओके, नेक्स्ट हम लोग इसमें देखेंगे आपका diagnosis finding. Diagnosis finding, history taking, physical examination, CBC, ABG analysis. Next हम लोग क्या करेंगे, कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन हम लोग चेक करेंगे, कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन चेक करेंगे, सीरम इलेक्ट्रोलाइट्स हम लोग चेक करेंगे, सीरम इलेक्ट्रोलाइट्स हम लोग देखेंगे, then urine test, x-ray, ECG. Okay, तो ये सारे कुछ डायग्नोसिस टेस्ट है, डायग्नोसिस फाइंडिंग है जो हम लोग करेंगे। तो उसमें जो सबसे पहले जो आपका डायग्नोसिस टेस्ट है उसमें आता है आपका history collection. Okay, history collection में हम लोग पेशेंट का हिस्ट्री कलेक्ट करेंगे कि वो बर्न कैसे हुआ, उसको वो जला कैसे, लाइक ये तो ऐसा बोल सकते हैं पास्ट मेडिकल तो नहीं, लेकिन प्रेजेंट मेडिकल हिस्ट्री जो है इसमें हम लोग चेक करेंगे कि पेशेंट को उसके रिलेटिव से हम लोग पूछेंगे, उनके जो अटेंडेंट जो आए हुए हैं उनसे पूछेंगे कि बर्न का जो एग्जैक्ट रीजन था, कॉजेस था, वो क्या था, बर्न एक्चुअल में हुआ कैसे। ओके, नेक्स्ट जो है आपका आता है फिजिकल एग्जामिनेशन। फिजिकल एग्जामिनेशन में हम लोग टोटल बॉडी सरफेस एरिया जो है हम लोग उसको चेक करेंगे। Okay, total body surface area जो है हम लोग उसको चेक करेंगे कि जो बर्न है वो कितना परसेंट बर्न हुआ है और कहाँ पे बर्न हुआ है। ओके, then हम लोग कंप्लीट ब्लड काउंट करेंगे, जो ब्लड का जो है वो लॉस तो नहीं हुआ है वो हम लोग काउंट करेंगे। Then हम लोग ABG analysis करेंगे, आर्टेरियल ब्लड गैस एनालिसिस। ये क्या होता है, acidosis in the inhalation of the injury, मतलब इसमें क्या होता है, जो इंजूरी जो हुई है ओके, तो उसमें जो आर्टेरियल ब्लड गैस एनालिसिस है उसमें हम लोग ये पता चलेगा जो एसिड का जो एल्कलाइन है और एसिड है उसका जो लेवल है वो कितना डाउन हो गया है और वो कितना तक फैला हुआ है, तो उस कंडीशन में हम लोग एबीजी एनालिसिस करेंगे। Then आता है आपका कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन, तो उस कंडीशन में क्या होता है आपका more than 50% indicate the carbon, मतलब यहाँ पे आता है कार्बन पॉइजनिंग, मतलब जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो कितना है बॉडी में, inhalation of the injury, injury के टाइम में कितना इनहेल हुआ है, अगर ये मोर देन 15% अगर है, इंडिकेट है, तो फिर क्या होगा, प्रॉब्लम जो है वो स्टार्ट हो जाएगी, प्रॉब्लम की सीवियरिटी बढ़ जाएगी। उसके बाद आता है आपका सीरम इलेक्ट्रोलाइट। सीरम इलेक्ट्रोलाइट जो होता है उसका इनिशियल स्टेज में जो पोटेशियम जो होगा वो इंक्रीज रहेगा और जो सोडियम जो रहेगा वो क्या हो जाएगा, डिक्रीज रहेगा। अगर सीरम इलेक्ट्रोलाइट अगर इनिशियल स्टेज बोलते हैं हम लोग, इनिशियल स्टेज में आपका क्या होगा, जो पोटेशियम जो क्या रहेगा, पोटेशियम जो रहेगा वो इंक्रीज रहेगा एंड सोडियम जो रहेगा वो क्या रहेगा, वो डिक्रीज रहेगा। ओके, इनिशियल स्टेज में। एंड then later stage में कुछ समय के बाद में क्या रहेगा, लेटर स्टेज में जो पोटेशियम जो रहेगा वो डिक्रीज हो जाएगा एंड सोडियम जो रहेगा वो क्या रहेगा, इंक्रीज हो जाएगा। ओके, तो ये जो लेवल है हम लोग सीरम इलेक्ट्रोलाइट का लेवल हम लोग चेक करेंगे। Then हम लोग यूरिन टेस्ट करेंगे प्रेजेंस ऑफ the albumin और हीमोग्लोबिन, इसका लेवल को चेक करने के लिए चेस्ट एक्सरे और ईसीजी हम लोग करेंगे इलेक्ट्रिकल बर्न के कंडीशन में। अगर पर्सन को इलेक्ट्रिकल बर्न हुआ है तो वो क्या करेगा, आपके हार्ट पे जाके इफेक्ट करेगा, तो उस कंडीशन में हम लोग ईसीजी करेंगे, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम करेंगे। ओके, then आता है आपका मैनेजमेंट। ओके, तो नेक्स्ट है आपका मैनेजमेंट। इसमें आता है आपका first aid of burn injury. इसमें जो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, first aid of burn injury का फर्स्ट एड क्या है, first aid for the minor burn. Management में सबसे पहला आएगा आपका first aid of the burn injury, that means आपका हुआ first aid of the minor burn. Minor burn में हम लोग क्या करते हैं, Okay, minor burn. Okay, तो इस कंडीशन में आपका first degree of the burn है अगर if that, तो उस कंडीशन में क्या होगा, if the skin is not broken, अगर स्किन ब्रोक नहीं हुआ है तो then आपका कूल वाटर जो रहेगा उसमें हम लोग क्या करेंगे, उस एरिया को कूल वाटर में सोक करेंगे। उसके बाद keep the area of the 5 minute in the water, water में हम लोग उस एरिया को 5 मिनट तक रखे रहेंगे। Then आता है आपका clean the wet towel, wet towel से उसे वाइप करेंगे, क्लीन करेंगे ताकि जो पेन होगा उसे रिड्यूस होने में हेल्प होगा पेन। और then आपका आता है बर्न can extremely painful, अगर वो एक्सट्रीमली पेनफुल है तो पेशेंट को कीप क्लैम, थोड़ा सा शांत करेंगे, मेडिसिन प्रोवाइड करेंगे। Then minor burn usually heal without the further treatment, जो माइनर बर्न जो होता है वो यूजुअली हील हो जाता है, ठीक हो जाता है विदाउट फर्दर ट्रीटमेंट, किसी और ट्रीटमेंट के अलावा वो ठीक हो जाता है। ओके, तो इसमें सबसे पहले हम लोग क्या क्या किए, आपका जो फर्स्ट एड वाला है तो इस कंडीशन में अगर पेशेंट को फर्स्ट डिग्री का बर्न हुआ है तो स्किन अगर ब्रोकन नहीं हुआ है तो इस कंडीशन में कूल वाटर है, कूल वाटर में हम लोग पेशेंट का जो जिस एरिया पे बर्न हुआ है उसे हम लोग सोक करेंगे, 5 मिनट तक डिप करके रखेंगे कूल वाटर में ताकि जो उसका पेन है वो रिड्यूस हो जाए, पेन जो है वो कम हो जाए। इसके बाद हम लोग उस टॉवेल से उसे वाइप करेंगे, वाइप करने के बाद पेशेंट को थोड़ा क्लैम करेंगे, अगर काम करेंगे ताकि अगर वो थोड़ा शांत हो जाए, अगर सीवियर पेन है तो। ओके, then हम लोग क्या करेंगे, आपका एक्सट्रीम पेनफुल की कंडीशन में हम लोग पेशेंट को क्या करेंगे, काम करेंगे। Then हम लोग कुछ मेडिसिन प्रोवाइड करेंगे। उसके बाद क्या होता है, जो माइनर जो बर्न होता है वो आपका बिना किसी ट्रीटमेंट के हील हो जाता है। ओके, then आपका होता है first aid for the severe burn. अगर सीवियर बर्न है that means आपका सेकेंड और third degree of the burn है, तो सेकेंड जो है आपका first aid of severe burn, severe burn मतलब सेकेंड एंड थर्ड डिग्री, अगर सेकेंड और थर्ड डिग्री का बर्न है तो सीवियर बर्न है, तो इस कंडीशन में क्या होता है, trying to reduce the effect of the burn by keep the patient from burn place and remove the burn clothing and if the removing easily otherwise don't. But that means क्या बोला है, पेशेंट को उस बर्न के इफेक्ट को रिड्यूस करने के लिए पेशेंट को सबसे पहले क्या करना है, जो प्लेस में बर्न हुआ है वहां का जो क्लॉथ है अगर उसे रिमूव करना है, if that अगर वो इजिली रिमूव हो रहा है तो रिमूव करना है, अदरवाइज don't, that means नहीं करना है सबसे पहले तो। उसके बाद make sure the victim is the breathing, breathing is stopped, CPR will be given. अगर हम लोग को ये चेक करना है कि जो विक्टिम का जो ब्रीदिंग है वो क्या है, वो स्टॉप तो नहीं हुआ है, ब्रीदिंग तो उनका रेगुलर है, अगर ब्रीदिंग उनका स्टॉप हुआ है इस कंडीशन में क्या करना है, उनको सीपीआर देना है। ओके, Then आता है आपका नेक्स्ट जो होता है वो क्या होता है, cover the burn with the cool and clean cloth. जो बर्न का एरिया है अगर वो क्लॉथ तो हमारा निकल नहीं रहा है if that condition, तो उस कंडीशन में ना वो जो बर्न का एरिया को कवर करना है, जो एकदम साफ और जो क्लीन क्लॉथ रहेगा वेट, उसे गीला करके उसे क्या करना है, उसे क्लोज करना है, उस बर्न के एरिया पे वाइप करना है। ओके, then आएगा do not pressure the burn area. Burn area में प्रेशर नहीं करना है क्योंकि क्या होता है ब्लिस्टर के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं, फफोले के चांसेस। Then आता है continue the monitor victim vital sign until the ambulance arrive. जब कंटिन्यू क्या करना है, मॉनिटर करना है विक्टिम को, उसके वाइटल साइंस को, ताकि जो एम्बुलेंस तब तक नहीं आता तब तक क्या है उसके वाइटल्स को चेक करना है। ब्रीदिंग जो है वो कंटिन्यू उनको देना है, ब्रीदिंग जो होगी वो उनकी जो कंटिन्यू होनी चाहिए, अगर ब्रीदिंग स्टॉप हो रहा है तो सीपीआर उन्हें तुरंत प्रोवाइड करना रहेगा। ओके, तो ये जो था आपका second degree of the burn था, सॉरी सेकंड और third degree of the burn का जो मैनेजमेंट है, मतलब फर्स्ट एड मैनेजमेंट जो हम लोग कर रहे हैं रेगुलर जो घर में हम लोग मैनेजमेंट करते हैं, ये आप अपने से भी एकदम लिख सकते हैं कि कूल वाटर हम लोग को बर्न एरिया पे से वेट करना है, वो एरिया को जो क्लीन क्लॉथ है उसे वेट करके गीला करके उस एरिया को वाइप करना है, उसके बाद 5 मिनट तक रखना है, पेशेंट को काम प्रोवाइड करना है ताकि वो अगर सीवियर कंडीशन में है तो, और उसको हम लोग को सीपीआर चेक करना है, मतलब ब्रीदिंग चेक करना है, अगर नहीं होता है तो उसे सीपीआर प्रोवाइड करना है, और विक्टिम का कंटिन्यू वाइटल साइंस को मॉनिटर करना है जब तक एम्बुलेंस नहीं आता। ओके, तो ये सारे फर्स्ट एड मैनेजमेंट थे फर्स्ट और second degree of the burn के लिए। Then जो है हमारा नेक्स्ट है वो आपका मैनेजमेंट। इसमें आता है आपका फेजेस के हिसाब से डिवाइड किया है मैंने मैनेजमेंट को, फेजेस के हिसाब से है। तो उसमें सबसे पहला फेज जो होता है वो आपका होता है इंटरमीडिएट फेज। ओके, फेजेस के हिसाब से डिवाइड किया है मैंने, इंटरमीडिएट सॉरी इमीडिएट फेज है, intermediate phase and long term phase. Immediate phase है, सॉरी, ये सेकेंड फेज आएगा आपका जो इंटरमीडिएट फेज है, ये है आपका इमीडिएट फेज है। ओके, इमीडिएट फेज है, इंटरमीडिएट फेज है एंड लॉन्ग टर्म फेज है। ओके, तो इमीडिएट फेज में आपका क्या होता है, इमीडिएट फेज का क्या होता है, तो ये जो होता है वो आपका 48 to 72 hour of the post burn included, मतलब इस फेज में हम लोग मैनेजमेंट करेंगे आपका 2 से 3 दिन का पोस्ट बर्न है।
First 48 to 72 hour of post burn condition. Okay, post burn के कंडीशन में 48 to 72 hour of the post burn condition. Okay, तो इसमें आता है सबसे पहले जो हमारा काम होता है वो है आपका एयरवे मैनेज करना। फर्स्ट है वो क्या है आपका एयरवे मैनेजमेंट। ओके, इसमें एयरवे मैनेज करते हैं। इसमें क्या होता है, airway management by burn is the extremely important point because of that person who are burn on face and neck and who are inhaled the flame steam and smoke to have a edema in the airway. That means क्या है, जो airway management of the burn जो है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट होता है। Because of that अगर पर्सन का फेस में बर्न हुआ है, नेक में बर्न हुआ है, या फिर इनहेल्ड हुआ है, इनहेल की वजह से बर्न हुआ है लाइक फ्लेम में, स्टीम में या स्मोक में, तो एयरवे में जरूर एडिमा हो जाता है। तो एयरवे का को चेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है if that burn condition है तो। Which causing the breathing problem, ये ब्रीदिंग प्रॉब्लम कॉज करेगा। साथ ही साथ the airway secretion must be removed and administered, मतलब एयरवे सिक्रीशन को हम लोग को फिर रिमूव करना है क्योंकि क्या करेगा, कॉजिंग the breathing problem. तो इसमें आप ये बोलोगे if the patient have burn on face, neck and inhale like smoke, flame, किसी भी वजह से उसको अगर बर्न हुआ है एयरवे में तो ये क्या करेगा आपका एडिमा ऑफ the airway, क्या कॉज करेगा, cause oedema of the airway. Airway में क्या करेगा, एडिमा कॉज करेगा। ओके, तो क्या होगा, ब्रीदिंग प्रॉब्लम होगा, ब्रीदिंग प्रॉब्लम होगा। तो उस कंडीशन में हमको क्या करना है, सबसे पहले एयरवे सिक्रीशन को हम लोग को क्या करना है, रिमूव्ड करना है। Administered and bronchodilators and mucolytic agent हम लोग को देना है ताकि मेंटेन कर पाए ब्रीदिंग को। मतलब क्या करना है, remove the airway secretion, remove the airway secretion, then bronchodilators देना है, Bronchodilators and mucolytic agent to maintaining breathing, to maintaining breathing and और क्या था लास्ट हमारा, O2 therapy provide करना है, O2 therapy, sorry. Okay, तो ये सारी चीजें जो है हमको एयरवे मैनेजमेंट में करना है। अगर एयरवे मैनेजमेंट हो रहा है पेशेंट को फेस, नेक और लाइक इनहेल वाली चीजों में अगर इन्वॉल्व हुआ है, लाइक स्मोक है, फ्लेम है, तो किसमें कॉस्ट होगा, वो एडिमा कॉज करेगा, वो एयरवे में ब्रीदिंग प्रॉब्लम होगा उसके कारण। तो उस कंडीशन में क्या होता है, रिमूव करना है आपको एयरवे सिक्रीशन को एंड ब्रोंकोडायलेटर एडमिनिस्ट्रेट करना है ताकि मेंटेन हो पाए ब्रीदिंग, एंड साथ ही साथ O2 therapy देना है, क्योंकि एयरवे मैनेजमेंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अगर ब्रीदिंग में प्रॉब्लम हो रही है तो पेशेंट को फिर बचाना बहुत मुश्किल हो जाता है। ओके, तो फिर नेक्स्ट टॉपिक हम देखेंगे फ्लूइड मैनेजमेंट नेक्स्ट क्लास में।